Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम नवरात्रि का lehenga बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक लिया है। यहाँ पर मैंने ब्लैक फैब्रिक लिया है आठ मीटर और ये बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक लिया है मैंने, इसमें शाइनिंग है। यहाँ पर हमने ये लगाने के लिए थोड़े से मटेरियल्स लिए हैं। ये देखिए इस तरह से मिरर वर्क में और इस तरह से लटकन भी लिए हैं हमने और कौड़ी हम इसमें लगाएंगे, इसको डेकोरेट करेंगे। तो अब हम lehenga की cutting करेंगे। ये देखिए यहाँ पर बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक है बट इसमें शाइनिंग है। तो यहाँ पर पहले हम इसको कट करेंगे। तो मैंने इसको आठ से बारह बार फोल्ड कर लिया है। टोटल लेंथ हमारी चालीस इंच है, उसमें से हमें टू इंच माइनस कर देना है बेल्ट के लिए, तो आता है thirty eight inch. Thirty eight inch में हमें वन इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए, तो थर्टी नाइन इंच पे मार्किंग कर देनी है। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से थर्टी नाइन इंच पर स्ट्रेट मार्किंग करते हुए इसको कट कर देंगे। तो अभी हमने इसको कट कर दिया है। अभी इतना फैब्रिक बचा है, इसकी जो लेंथ है वो ट्वेल्व इंच की आ रही है। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग लिया है एट इंच का और उसको भी हमने आठ मीटर का कट कर लिया है, जितना हमारा lehenga का कपड़ा है। ठीक है, अब जो ये बारह इंच वाला फैब्रिक बचा था ना, जो साइड से हमने lehenga में से कट किया था, उस पर हमें पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से पेस्ट करना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसको पेस्ट करेंगे और एक साइड से इसको फोल्ड कर देंगे। इधर से हाफ इंच का मार्जिन रखना है इसको फोल्ड करने के लिए। तो देखिए हमने इसको पेस्ट कर लिया। अभी हम यहाँ से इस तरीके से इसको फोल्ड कर देंगे, पूरा फोल्ड करना है। तो देखिए फोल्ड कर दिया है। अब यहाँ से ये एक्स्ट्रा है तो हमें हाफ इंच रखना है stitching के लिए, बाकी जितना भी एक्स्ट्रा है उसको हम कट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें इस तरह से स्टिच कर देना है lehenga पर। lehenga पर स्टिच करने के बाद हमें इसके ऊपर से एक स्टिच लगानी है। ठीक है, फिर फिनिशिंग वाली स्टिच लगाएंगे। फिनिशिंग वाली स्टिच लगाने के बाद हमें यहाँ पर इस तरीके से इसको फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है।
ये देखिए इस तरीके से स्टिच कर दिया। अब यहाँ पर हमें लेस लगानी है, तो हमने यहाँ पर समोसा लेस और नॉर्मल इस तरीके की लेस ली है जो हमने स्टिच की थी ना, उसी के ऊपर हमें स्टिच करना है इसको। तो देखिए इस तरीके से रखते हुए पूरे में हम इसको स्टिच करेंगे। दूसरे साइड से भी सेम इसी तरीके से लेस को लगा देना है। तो जो ये हमने चौड़ी वाली जो ग्रे कलर की लेस ली है वो हमने नौ मीटर ली थी और ये वाली जो समोसा लेस ली थी वो हमने अठारह मीटर ली थी, बट उसमें से थोड़ी सी बच जाएगी क्योंकि जो हमारा lehenga का घेरा है वो आठ सोलह मीटर आठ सॉरी आठ मीटर का है, तो हमने इसमें डबल की है तो सोलह मीटर लगेगी। लेस को लगा लिया है। अब यहाँ पर हमें ऊपर के साइड प्लेट्स डालनी है। तो हमारी जो वेस्ट है वो थर्टी सिक्स है, तो हम इसे टू इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, तो हम इसे थर्टी एट इंच का लेंगे। तो प्लेट्स जो डालेंगे ना तो उसकी पूरी जो टोटल लेंथ आएगी वो थर्टी एट इंच की आनी चाहिए। तो हमें इस तरीके से प्लेट्स डालनी है कि आठ मीटर में हम थर्टी एट इंच का बेल्ट कंप्लीट कर सकें। और बहुत ही छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है हमको। ये देखिए पूरे ही फैब्रिक पर इसी टाइप से प्लेट्स डालेंगे। तो प्लेट्स डालने के बाद आपको एक बार मेज़र कर लेना है कि आपको जो वेस्ट चाहिए वो आ रही है या नहीं। तो देखिए प्लेट्स को डाल लिया है।
तो देखिए यहाँ पर हमने लाइनिंग फैब्रिक का डबल पार्ट कर लिया और इस तरीके से डबल को ही फोल्ड कर दिया, तो यहाँ से ये फोर फोल्ड हो गया। ओके, अभी हम यहाँ पर वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो हम यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व इंच पे मार्किंग कर रहे हैं। ट्वेल्व इंच पे मार्किंग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ट्वेल्व इंच का ये जो सर्कल बनेगा ना, छोटा सर्कल, वो हमारी वेस्ट का फोर्थ पार्ट होगा। तो यहाँ पर हमने इस तरह से गोलाई दी और ये हमारी वेस्ट थर्टी एट का फोर्थ पार्ट होगा, ये देखिए। ठीक है, अभी यहाँ पर हमें इसकी लेंथ ले लेनी है। तो लेंथ हम इसकी फोर्टीन फोर फोर्टी इंच रखेंगे, उसमें से हमें टू इंच माइनस कर देना है बेल्ट के लिए। तो थर्टी एट इंच पे मार्किंग करनी है। थर्टी एट इंच है तो थर्टी एट इंच ही ले लेना है क्योंकि हम इसको दो बार फोल्ड भी करेंगे तो उसमें डेढ़ से दो इंच चला जाएगा। ठीक है, तो वो वैसे भी दो इंच छोटा हो जाएगा।
तो हमने इसको कट कर दिया मार्किंग करके। अब यहाँ पर हम इसमें जॉइंट लगाएंगे ना, तो जॉइंट को हमें फैब्रिक के थोड़ा सा ऊपर रखना है stitching के लिए, एक्स्ट्रा ले लेना है पहले से ऊपर से, और फिर हमें इसमें 38 इंच की मार्किंग करनी है। ये देखिए इस तरह से गोलाई दे दी है इसकी, यहाँ से भी स्ट्रेट कर लेना है।
तो देखिए हमने इसको कट कर लिया। अब ये जो जॉइंट है उसको स्टिच करना है। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से स्टिच करेंगे। तो जॉइंट को हमने स्टिच कर दिया है, इसके ऊपर से हम एक स्टिच करेंगे। नीचे के साइड से भी इसको फोल्ड कर देना है। तो मैं यहाँ पर एक बार में ही डबल फोल्ड कर रही हूँ इसको। पूरा घेरा जो है वो इसी तरीके से स्टिच करेंगे। उसको स्टिच कर दिया, साइड से दोनों पार्ट एक साइड से ज्वाइन कर देना है। और देखिए इसका जो घेरा है इसमें थोड़ी सी क्रीज आ रही है, तो हम इस पर आयरन कर देंगे तो क्रीज नहीं आएगी। यहाँ पर मेन फैब्रिक और लाइनिंग फैब्रिक दोनों को साथ में स्टिच करेंगे, वेस्ट से और साइड से।
ये देखिए पूरी वेस्ट इसी तरीके से स्टिच करनी है। तो देखिए हमने इसको साइड से स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर एट इंच हमने छोड़ा, बाकी पूरे में फिटिंग लगा दी है। ठीक है, अब जो फिटिंग लगाई है ना उसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे तो यहाँ पर हमारी फिनिशिंग दिखेगी। और अगर आप इस तरीके से फोल्ड नहीं करना चाहते हैं तो आप इस पर इंटरलॉक भी कर सकते हैं। ये देखिए अभी हमें यहाँ पर चेन लगानी है, तो अब हम यहाँ पर चेन लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से चेन को लगा देना है।
देखिए चेन को लगा लिया। अब यहाँ पे बेल्ट कट करना है तो हमने five point four point seventy five inch का बेल्ट लिया है। इसकी जो विड्थ और लेंथ हमने इसकी फोर्टी वन इंच रखनी है। ये देखिए तो फोर फोल्ड फैब्रिक है हमारा। अब यहाँ पे दो साइड से इसको जॉइन कर देंगे, एक स्टिच इसके ऊपर से कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास जो ये फैब्रिक बचा है वो थोड़ा सा कम है, तो यहाँ पर अभी हम जॉइंट लगाएंगे इसमें। तो जॉइंट लगेगा बट वो अंदर के साइड चला जाएगा, बाहर के साइड वो नहीं दिखेगा। साइड से स्टिच और कर देना है। ये देखिए एक, एक फैब्रिक और जॉइन कर देना है यहाँ पर। एक स्टिच हम इसके ऊपर से कर देंगे ताकि इसमें फिनिशिंग आ जाए। साइड से यहाँ पर से भी स्टिच करना है। अब देखिए यहाँ से भी हमने इसको एक साइड से फोल्ड कर दिया है और अब इसको हम lehenga पर लगाएंगे। तो lehenga पर लगाने के लिए हमें पहले यहाँ से इसको फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो इसे हमें रॉन्ग साइड पर रखकर स्टिच करना है।
पूरे ही बेल्ट में इसी तरीके से स्टिच करना है। यहाँ पर हम इसको इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पे हमें इसमें पिन लगा लेनी है ताकि जब इसमें स्टिच करें तो कोई क्रीज ना आए। यहाँ से हम इसको स्टिच कर देंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाते जाना है इसमें। ये देखिए तो इस तरह से हमने बेल्ट को स्टिच कर लिया है। ये देखिए अभी देखिए यहाँ पर हमें इस टाइप का बेल्ट एक बनाना है, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पर इसको किस तरीके से लगा रहे हैं। हम यहाँ पे फोर टाइम मोती डालेंगे इसमें गोल्डन कलर के, फिर एक पॉम पॉम डालना है और फिर हमें यहाँ पर एक लटकन डालनी है। तो मैं यहाँ पर इसको lehenga में ही अटैच करना वाली हूँ। अगर आप चाहें तो इस तरह से बेल्ट भी बना सकते हैं इसका। तो देखिए वन टाइम हमने लटकन यूज़ की है और थ्री टाइम हमने पॉम पॉम और ये जो कोड़ी लगी है वो यूज़ की है।
इस तरह से पूरे ही बेल्ट में हमें लगा लेना है। तो देखिए हमने इसे लगा लिया। अब हम इसे बेल्ट में स्टिच करेंगे। तो मैं इसे सेंटर पर रखकर स्टिच करूँगी। ये देखिए लास्ट में भी हमें यहाँ पर फोल्ड करते हुए स्टिच कर दिया है और स्टार्टिंग में भी हमने फोल्ड करते हुए ही स्टिच किया था। तो मैंने यहाँ पर इसको सिंपल lehenga ही बनाया है जिसे हम कभी भी वेयर कर सकते हैं।
तो देखिए अभी हम यहाँ पर मिरर को लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर फैब्रिक ग्लू लिया है। फैब्रिक को लगाने, फैब्रिक में ही हम जो मिरर वगैरह होते हैं उनको लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इस टाइप से थोड़ी थोड़ी दूरी पर हमें इस तरीके से ग्लू को लगाना है और उसके ऊपर मिरर को रखना है और थोड़ा सा प्रेस करना है। तो इस तरीके से हमारे जो सभी हमने बॉर्डर लगाई ना उसमें हमें मिरर को लगा देना है। तो फ्रेंड्स ये हमारे lehenga का फाइनल लुक। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.